Hello everyone, today I am going to tell you about double fertilization. अगर आपके ट्वेल्थ के बोर्ड के हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। So let's start. Double fertilization को समझने के लिए सबसे पहले आपको ये बेसिक स्ट्रक्चर आपको पता होने चाहिए। जैसे ये क्या है, ये एक कार्पेल है। कार्पेल क्या होता है? फीमेल पार्ट होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है प्लांट्स में। इसके क्या होते हैं, पार्ट्स होते हैं, थ्री पार्ट्स होते हैं बेसिकली, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ये पूरा का पूरा ओवरी। ओवरी के अंदर क्या होता है, ओवरी के अंदर होता है ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर क्या होता है, एम्ब्रियोसेक। इसी के अंदर क्या हो जाएगा, हमारा double fertilization होगा। ये देखिए, ये पॉलन ग्रेन जो है वो स्टिग्मा पे आके चिपक गया है और ये सारे के सारे पॉलन ग्रेन क्या कर रहे हैं, पॉलन ट्यूब को फॉर्म कर रहे हैं, ये सारे के सारे। और इसने क्या किया है, पूरा पॉलन ट्यूब फॉर्म कर लिया है। जब स्टिग्मा पर पॉलन ग्रेन आकर पॉलन ट्यूब बनाने लगता है तो फिर पॉलन ग्रेन अपना दोनों मेल गैमेट पोलन ट्यूब में छोड़ देता है और दोनों ही मेल गैमेट इधर से ऐसे टक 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 करते हुए इधर एम्ब्रियोसेक तक पहुंच जाते हैं। एम्ब्रियोसेक का मैंने बड़ा स्ट्रक्चर बनाया है, यहाँ है मैच्योर एम्ब्रियोसेक। इस स्ट्रक्चर को आप लोग ज़रूर कर लीजिएगा, ट्वेल्थ के बोर्ड में ये ज़रूर ही आना है, इसको तो इम्पॉर्टेंट में लिख लीजिएगा। इसके भी बेसिक स्ट्रक्चर, इसके नाम पता होना चाहिए। जैसे कि ये क्या है, एंटीपोडल्स, ये क्या है, पोलर न्यूक्लियाई, ये एक्सेल, ये क्या है, सिनर्जिड्स, और सिनर्जिड्स के यहाँ पे नीचे वाले पार्ट में फिलीफॉर्म अपार्टस होता है। तो ये रहा पॉलन ट्यूब। इसमें क्या होंगे, मेल गैमेट होंगे, वो भी टू मेल गैमेट्स होंगे, और वो दोनों के दोनों इधर से ऐसे एम्ब्रियोसेक में आएंगे, इधर वाले एंड पर, इधर से समथिंग लाइक this, और दोनों के दोनों मेल गैमेट सिनर्जिड्स के साइटोप्लाज्म में जाकर रिलीज हो जाएंगे इधर, जिनमें से एक क्या करेगा, एक मेल गैमेट जो है वो एक एग सेल के साथ फ्यूज हो जाएगा, और ये जो सेकंड मेल गैमेट है वो दोनों ऐसे पोलर, पोलर न्यूक्लियाई की ओर मुड़कर इससे क्या करेगा, फ्यूज हो जाएगा। इसको मैंने ऐसे शॉर्ट में लिखा है जिससे आप लोग आसानी से याद कर सकें। जैसे कि double fertilization डिस्कवरी किसने की थी, एस जी नवाशियन ने की थी, और ये केवल और केवल एंजियोस्पर्म्स में ही होता है। बहुत सारे लोगों को डाउट होता है एंजियोस्पर्म क्या है, जिम्नोस्पर्म क्या है। सिंपल सा मेजर डिफरेंस यही है कि एंजियोस्पर्म में क्या होते हैं, फ्लावरिंग होती है, यानी एंजियोस्पर्म्स में फ्लावर्स निकलते हैं, और जिम्नोस्पर्म में ऐसा नहीं होता है।
सो double fertilization केवल और केवल फ्लावरिंग प्लांट में ही होता है, यानी एंजियोस्पर्म्स में होता है। ये आपको एमसीक्यू में आ सकता है, इसको याद कर लीजिएगा। फिर जो मेल गैमेट था, टू मेल गैमेट, उसमें से वन मेल गैमेट जो है वो इधर यहाँ पर एक्सेल के साथ फ्यूज हो जाएगा। वहाँ वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखा है कि वन मेल गैमेट जो है वो एक सेल के साथ फ्यूज हो जाता है और फ्यूज्ड होने के बाद वो सिनगेमी प्रोसेस को कंप्लीट कर लेता है। अब बहुत सारे लोग पूछेंगे सिनगेमी क्या होता है। एक्चुअली सिनगेमी ही फर्टिलाइजेशन है। ये सिनगेमी वर्ड जो है वो फर्टिलाइजेशन का ही सेकंड वर्ड है, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है कि सिनगेमी क्या है, ये फर्टिलाइजेशन ही है। सो, जो फर्स्ट मेल गैमेट है वो एक्सेल के साथ फ्यूज्ड हो जाएगा और फ्यूज्ड होने के बाद वो क्या करेगा, फर्टिलाइजेशन को कंप्लीट कर लेगा। और फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनता है रिजल्ट में, जाइगोट। जाइगोट कैसा होता है, डिप्लॉयड। क्यों? क्योंकि एग सेल जो है वो हैप्लॉयड है यानी एन, और जो मेल गैमेट है वो भी हैप्लॉयड है एन, और एन और एन मिलेंगे तो वो टू एन यानी डिप्लॉयड को बनाएंगे। और ये जो सेकंड वाला मेल गैमेट है ये भी हैप्लॉयड है और ये रहे टू पोलर न्यूक्लियाई। ये दोनों पोलर न्यूक्लियाई हैप्लॉयड होते हैं यानी एन एन। अब one N, two N, three N, तीनों एन आपस में मिलते हैं और ट्रिपल फ्यूज़न को कंप्लीट करते हैं। अब ट्रिपल फ्यूज़न क्यों? यहाँ क्या था कि एन और एन मिले तो टू एन यानी फर्टिलाइजेशन हुआ और जिसके रिजल्ट में बना जाइगोट। बट यहाँ क्या था कि यहाँ थ्री एन थे और तीनों एन आपस में मिले तो वो ट्रिपल फ्यूज़न को कंप्लीट किए। अच्छा, ट्रिपल फ्यूज़न के रिजल्ट में क्या बनता है? ट्रिपल फ्यूज़न के रिजल्ट में बनता है P E N. P E N means that primary endosperm nucleus. और यही प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो है वो आगे चल के प्राइमरी इंडोस्पर्म सेल को बनाता है। तो यहाँ तक हमने समझ लिया सिनगेमी क्या होती है, ट्रिपल फ्यूज़न क्या होता है। अब आया double fertilization की बारी। ट्रिपल फ्यूज़न और double fertilization, sorry triple fusion and syngamy दोनों साथ में ही एक एम्ब्रियो सेक के अंदर होते हैं। यहाँ, यहाँ जो है एक मेल गैमेट जो है वो एग सेल के साथ जाकर फ्यूज्ड हो जाएगा और वो फर्टिलाइजेशन को कंप्लीट कर देगा, यानी यहाँ हो गया फर्टिलाइजेशन। और दूसरा वाला यहाँ मूव्स होके क्या करेगा, दोनों पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज हो जाएगा और ये ट्रिपल फ्यूजन को कंप्लीट करेगा। It means यहाँ हुआ फर्टिलाइजेशन, यहाँ हुआ ट्रिपल फ्यूजन। अब इन दोनों को साथ में होने के प्रोसेस को ही कहते हैं double fertilization. और double fertilization की क्या खास बात है कि वो केवल और केवल एंजियोस्पर्म्स में होता है।
आज के लिए केवल इतना ही। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और आगे के नोटिफिकेशन पाने के लिए इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।